manish kashyap क्या जेल से बाहर निकलने के बाद वो पत्रकारिता करेंगे या फिर सरकार चलाएंगे? तो उन्होंने manish kashyap का जो चैनल था sach tak news, उसको बदल क्यों दिया गया?
कि आखिर खुद अपने बयानों में आप सब जब यूट्यूब पे सर्च।
आपके जहन में एक सवाल उठता होगा कि आखिर manish kashyap जब जेल से वापस आएगा तो वो पत्रकारिता करेगा या फिर लीडर बनेगा। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आखिर manish kashyap जेल से बाहर निकलने के बाद वो क्या करेंगे, पत्रकारिता करेंगे या फिर नेता बनेंगे। तो चलिए जानते हैं कि आखिर ये कैसे पता चले कि manish kashyap क्या बनेंगे। सबके मन में ये सवाल है और हमारे कमेंट में भी बहुत ज़्यादा ये सवाल पूछा गया कि manish kashyap क्या करेंगे, ये जेल से जब बाहर आते हैं तो पत्रकारिता करेंगे बेबाक की तरह जिसे पहले करते थे या नहीं करेंगे। तो उन सारे सवालों का जवाब मैं दूंगा इस वीडियो में। अभी manish kashyap patna के बेऊर जेल में बंद है। इससे पहले manish kashyap बिहार में नहीं थे। आप सबको पता होगा कि तमिलनाडु वाला जो आ, कांड हुआ था उसमें manish kashyap को फंसाया गया था और manish kashyap तमिलनाडु जेल में बंद थे। और कुछ दिन बाद तमिलनाडु जेल में रहने के बाद वो बिहार शिफ्ट हो गया और बिहार जेल में भी फिलहाल बंद है। दो दिन पहले manish kashyap का कोर्ट में पेशी था और उसी कोर्ट के बाहर manish kashyap ने बयान दिया। सब ये सुनने को तत्पर थे कि आखिर manish kashyap अभी तक कोई बयान दिए क्यों नहीं। वो छह महीने से जेल में बंद थे लेकिन उनका कोई भी बयान नहीं आ रहा था। हालांकि उनका बयान आ ही गया अंततः। जब कोर्ट में उनका पेशी था उस वक्त उन्होंने बाहर में ही सभी मीडिया के सामने अपना बयान दिया और भड़कते हुए सबका मुंह बंद कर दिया और तेजस्वी यादव को निशाना साधा। और तेजस्वी यादव को निशाना साधते ही उन्होंने ऐसी बड़ी बात कह दी कि आप सबका जो सवाल का जवाब है ना वो इसी में छिपा हुआ है। manish kashyap ने उस वीडियो में कहा, उस बयान में कहा कि आ, मेरे साथ जो हो रहा है, मेरे साथ जो जेल में हो रहा है, गंजेड़ी भंगेरी के साथ रख दिया जा रहा है और गांजा पीकर मेरे मुंह पर फूंक देते हैं, जिसके कारण मेरे सर में दर्द हो जाता है। जब अंदर में ये सब होता है तो फिर बाहर का क्या हाल होगा। तो उन्होंने निशाना साधा तेजस्वी यादव को और जो डबल डबल स्टार वाले होते हैं, सिंगल स्टार वाले होते हैं, पुलिस वाले, उन पे निशाना साधा और निशाना साधते हुए ये कहा, जेल से जब बाहर निकलूंगा ना तो मैं अपनी सरकार बनाऊंगा और अपनी सरकार बना के ये बताऊंगा कि कैसे सरकार को चलाई जाती है। तो इससे साफ साबित हो जाता है कि manish kashyap अब जब जेल से बाहर निकलेंगे ना तो वो पत्रकारिता नहीं करेंगे, वो और नेता बनेंगे और देश को, राज्य को चलाएंगे। हालांकि आप सबके मन में एक और आ, सवाल पनपता हुआ आ, दिख रहा होगा या पनपता होगा कि आखिर manish kashyap का जो चैनल था sach tak news, उसको बदल क्यों दिया गया। आप जब यूट्यूब पे सर्च मारोगे कि manish kashyap का जो मेन चैनल था sach tak news, वो सच तक के नाम से नहीं है, उसमें कुछ बदलाव कर दिया गया है। आखिर ये बदलाव किया तो किया क्यों? तो मैं बता दूं कि ये बदलाव इसलिए किया गया था कि सच तक जो उनका नाम था चैनल का, यूट्यूब चैनल का, और जो सच तक नाम से चल रहा था उस पे कॉपीराइट लगा दिया आज तक वाले ने। आप सब जानते होंगे कि आज तक एक बहुत बड़ा मीडिया प्लेटफॉर्म है। ये आज तक मेरा है और आप सच तक नहीं लगा सकते। सच तो ठीक है लेकिन तक नहीं लगा सकते क्योंकि इस पे मेरा अधिकार है। आपको ये नाम चेंज करनी पड़ेगी वरना फिर से आप पर एफआईआर हो जाएगा। इसी वजह से दोनों में मांडोली हो गया और sach tak news चैनल को sach talks कर दिया गया है। आप जब यूट्यूब पर जाओगे और वहाँ सर्च मारोगे sach tak news तो sach tak news नहीं आएगा, वो sach talks आएगा। तो manish kashyap से रिलेटेड दोनों सवाल का जवाब आपको मिल गया होगा। I think मुझे लगता है कि manish kashyap क्या जेल से बाहर निकलने के बाद वो पत्रकारिता करेंगे या फिर सरकार चलाएंगे। तो उन्होंने खुद अपने बयानों में कहा कि वो सरकार चलाएंगे। इससे साफ इससे साफ जाहिर होता है कि वो जेल से बाहर निकलेंगे तो वो, वो कोई ना कोई पार्टी ज्वाइन करेंगे और वो अपनी सरकार बनाएंगे। जब कोर्ट में पेशी था ना manish kashyap का, उस समय उसकी माँ उनसे लिपट कर बहुत ज़्यादा रोई। उस समय manish kashyap भावुक भी हुए थे। आपने देखा होगा, अगर नहीं देखा होगा तो आप लोग वीडियो सर्च करके देख सकते हो कि लास्ट जब manish kashyap का कोर्ट में पेशी था उस समय उनका क्या सब बयान था और जब उनकी माँ manish kashyap से मिली थी किस तरह से लिपट के रो रही थी। एक छोटे से गांव का लड़का आज पूरे बिहार को हिला कर रख दिया है और बहुत सारे ऐसे भी है जो कि manish kashyap के बहुत कट्टर विरोधी है। उन लोगों को मैं कहना चाहूँगा कि जितना आज तुम लोगों को manish kashyap के विरोध में बोलना है ना बोल लो, लेकिन जिस दिन manish kashyap निकलेगा ना बाहर उस दिन एक एक करके वो हिसाब करेगा। बाकी फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में। और manish kashyap के बारे में आप क्या सोचते हैं, आप लोग अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।